हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? बच्चों, हम हिस्ट्री की जो बुक कर रहे हैं और उस बुक में अब तक हमने चार लेसन किए हैं और जो फिफ्थ जो चैप्टर है ना, उन उसको हमने कर दिया स्किप और हम करने जा रहे हैं सिक्स्थ चैप्टर जिसका नेम है the architecture forts and sacred place. तो बच्चों, इसके अंदर जो है हम करेंगे कि जो हमारे सल्तनत थी उस टाइम, चाहे वो मुगल एम्पायर हो, चाहे वो सल्तनत सुल्तान सल्तनत का एम्पायर हो, उसके अंदर बनने वाली जो बिल्डिंग्स हैं उनके बारे में जो है हम जानेंगे कि वो लोग जो है किस तरह की जो बिल्डिंग बनवाते थे और उनके पीछे उनके क्या जो है, जो हम कह सकते हैं कि क्या मैनिफेस्टो था उसका, जो चीज़ें बनवा रहे थे। तो चलिए बच्चों, हम स्टार्ट करते हैं कि आज का जो हमारा टॉपिक है उस बेस के ऊपर। यहाँ कहता है कि the story of Indian arts and architecture covers a long period of more than five thousand years. Our archaeological heritage includes temple, mosques, gurdwaras, forest palaces, tombs and hydraulic structure like canals, tanks, walls etcetera. तो बच्चों, यहाँ पर ये कहता है कि जो अगर हम इंडिया की हिस्ट्री देखें, जो इंडिया की जो हिस्ट्री है उसके अंदर जो इंडिया के जो आर्ट और आर्किटेक्चर जो कवर है उसको देखें तो ये काफ़ी लंबा है, लगभग जो है ना आज से पाँच हज़ार साल पहले तक का जो हम इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद कहते हैं कि हमारे पास जो ना यहाँ पर जो आर्कियोलॉजिकल जो हेरिटेज की जो बिल्डिंग्स है उसके अंदर टेम्पल्स है, मस्जिद है, गुरुद्वारा है, जो हमारे किले हैं, तो इस तरह के जो ना यहाँ पर हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर यानी कि जो ना जैसे कि कोई नदी है, कोई नहर है, टैंक्स है, वाल्स है, तो ये चीज़ें जो है वो हमारी हेरिटेज बिल्डिंग के अंदर आती हैं। We when we can classify the architectural heritage into two categories. एक है हमारी sacred monuments which are associated with religion, for example temple, mosques, gurdwara and synagogues. तो यहाँ पर ये कहता है कि जो ना एक तो दो तरह की जो हमारी हेरिटेज बिल्डिंग है, एक तो जैसे जो हमारे धर्म से रिलेटेड जो ना वो चीज़ें हैं, चाहे जैसे टेंपल है हमारा, कोई गुरुद्वारा है, कोई मस्जिद है या फिर कोई चर्च है, तो इस तरह के जो ना वो इसमें सेक्रेड मूवमेंट्स मोनूमेंट्स जो वो उसमें आ जाते हैं। उसके बाद है secular monuments such as forest palaces, havelis, gateway, towers etcetera जो ना वो इसमें आ जाते हैं। तो एक साइड जो है वो हमारे जो जो रिलीजियंस है उसके बेस के ऊपर है, दूसरा जो है हमारे जो सेक्युलर मोनूमेंट्स है जो जिसमें हम वो लोग रहते थे उसके बारे में, जैसे चाहे वो कोई फॉरेस्ट यानी कोई किला है, कोई प्लेसेस है, हवेली है या गेटवे है, टावर्स है, तो इस तरह जो उन्होंने भी जो है उनका स्ट्रक्चर जो वो बनाया है।
Funerary monuments include tombs, dargah, chatriyas etcetera. The rulers of in ancient and medieval India built grand monuments. तो यहाँ कहता है कि जो हमारे मिडिवल एंशिएंट के टाइम अगर हम बात करते हैं तो इंडिया के अंदर बहुत अच्छे जो ना जो बिल्डिंग्स जो ना वो यहाँ पर देखने को मिल सकती है, वो मिलती है यहाँ पर। उसके बाद कहता है importance of mono monuments as secure sorry as sources of information of history. The monuments are the most authentic sources for restructure source for reconstruction history because they can not be tampered with. तो यहाँ पर कहता है कि जो ना जो मोनूमेंट्स है वो मोस्टली जो ना हम देख सकते हैं कि वो एक इस तरह का जो स्ट्रक्चर जो कंस्ट्रक्शंस का जो काम चल रहा है वो काफ़ी अच्छा जो हमारा रहा है और उसमें काफ़ी जो है काफ़ी बढ़िया जो स्किल जो है वो यूज़ की गई है। फॉर एग्जांपल जैसे कि फर्स्ट पॉइंट के अंदर यहाँ आ रहा है the monument tell us much about the engineering skill and building techniques of a particular period. ये कहता है कि जो मोनूमेंट्स है ना वो हमें दिखाता है, बताता है कि उस टाइम की जो इंजीनियरिंग थी, इंजीनियरिंग स्किल्स कैसी थी, बिल्डिंग टेक्निक क्या यूज़ करते थे वो पर्टिकुलर एक पीरियड के अंदर वो वो चीज़ें यूज़ कर रहे थे जो आज अगर जब उनको देखते हैं हम तो एक ऐसा लगता है कि भी ये चीज़ें जो बननी आज के टाइम काफ़ी मुश्किल जो है वो हो रही है, इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी होने के बावजूद भी। लेकिन <clears throat> उन लोगों ने उस टाइम भी जो है वो ऐसी स्किल यूज़ की गई है और ऐसे मोनूमेंट्स बनाए हुए हैं कि जो है वो काफ़ी अच्छे और अब तक के जो है वो काफ़ी बेस्ट पोजीशन के अंदर जो है वो हमारे पास अब भी है। सेकंड है they show different style of architecture. For example the North India temples display Nagara style and the South Indian temple display the Dravid style. तो यहाँ पर जो है ना अलग अलग तरह से जो ना स्टाइल्स जो ना वो दिखा रहे हैं कि जो नॉर्थ इंडिया के अंदर जो टेम्पल्स हैं वो अलग तरह के हैं, जो नगारा स्टाइल के अंदर है, जो कि जो है साउथ इंडिया के अंदर जो टेम्पल्स हैं वो द्रविड़ा स्टाइल के अंदर जो है वो बने हुए हैं। उसके बाद कहते हैं the Islamic architecture have has some special features such as domes, minars, minars etcetera. तो ये कहता है कि जो इस्लामिक जो आर्किटेक्चर की अगर बात करते हैं तो उन्होंने जो ना गुम्बद के जैसी जो ना उन्होंने आकृतियाँ बनाई, उन्होंने मीनार बनाए, गुम्बद की जैसी आकृतियाँ जो उन्होंने बनाई है। Third, the palaces and havelis highlight the splendour and lavish lifestyle of the royal families and nobility. The forts with their high walls and gateway reveals the strategy of a defence against the enemy. तो यहाँ पर कहता है कि जो जिस प्लेस में वो रहते थे वो जो हवेलीज है या फॉरेस्ट है वो भी जो काफ़ी उनकी लाइफस्टाइल के बारे में, उनकी रॉयल्टी के बारे में जो वो दिखा रही थी उनकी फैमिली के। इसमें जो ना रॉयल फैमिली और नोबेलिटी जो लोग हैं उसके अंदर वो रहते थे। जो हमारे जो किले हैं उनकी जो दीवारें वो काफ़ी ऊँची होती थी, उनके बड़े बड़े जो गेट होते थे और ये सब चीज़ें जो ना उनकी एक नीतियाँ होती थी जिसके द्वारा जो जो दुश्मन है उनसे जो है वो अपने आप को डिफेंस भी जो है वो वहाँ से करते थे। Many temples particular also built by the Chola rulers and the inscriptions which furnish details about military conquests of these rulers. तो यहाँ कहते हैं कि बहुत से टेंपल ऐसे हैं जो चोला रूलर्स के अंदर जो ना बनाए गए हैं और वो इस तरह के बनाए गए हैं कि जो ना जब भी कोई अगर कोई अटैक होता है तो वहाँ पर जो ना वो आ, वो जो मिलिट्री जो है ना वहाँ पर हम कह सकते हैं कि उसकी एक तरह से वो जो टेंपल जो बनी हुई वहाँ से जो ना वो रूल्स जो ना वो फ्लो किया जाता था। The temple during the middle age had vast treasure of gold and jewels. Muhammad of Ghazni defeated many Hindu king and destroyed temples. His motive was not only to loot wealth but also to show that he was a great hero of Islam. तो यहाँ पर ये कहता है कि जो ना टेम्पल्स के अंदर जो ना काफ़ी जो मिडिल एज के अंदर जो टेंपल थे उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा गोल्ड और ज्वेलर्स जो ना उसमें लगे होते थे। तो ये जो ना ये जो जैसे मोहम्मद हो गया जो गजनी से था जिसको मोहम्मद गजनी जो नाम बोला गया है या फिर मोहम्मद गोरी हो गए, ये ऐसे जो ना किंग्स थे उन लोगों ने जो ना जो हिंदू किंग्स पर आकर जो यहाँ पर उन्होंने अटैक किया, यहाँ के जो टेंपल है उनको डिस्ट्रॉय किया। और जो ना उनका मोटिव यही था कि जो एक तो जो ना वहाँ से वो पैसा कमाते थे, पैसा लूटते थे वहाँ से उस टेंपल से, जैसे गोल्ड और जो हमारे ज्वेल्स जो बने हुए थे। उसके बाद वो सेकंड जो शो करते थे कि जो ना वो बहुत ज़्यादा ग्रेट हीरो है इस्लाम के लिए, मतलब जो मुस्लिम है उनके लिए वो बहुत बड़ा हीरो जो है वो बन जाते थे इस तरह से। उसके बाद है architecture between A D eight hundred and A D twelve hundred the Rajput period. तो यहाँ पर हम राजपूत पीरियड के अंदर जो होने वाली जो एक्टिविटीज़ है या उनके जो स्ट्रक्चर है बिल्डिंग की उसके बारे में हम पढ़ेंगे। During the Rajput period architecture and sculpture reached a high level of excellence. The Kailash temple of Ellora built in the second half of the eighth century by a Rashtrakuta king marked the beginning of temple architecture. तो यहाँ पर ये कहता है कि जो कैलाश टेंपल है एलोरा के अंदर, जो महाराष्ट्र के अंदर है, तो ये जो ना सेकंड जो हाफ है एटीन सेंचुरी का, उसमें जो ना ये आ, बनाया गया था। और ये टेंपल जो है ना काफ़ी बढ़िया जो ना आर्किटेक्चर का जो एक नमूना उसको हम बोल सकते हैं। This shrine was made out of a single rock. ये कहता है कि ये जो बना है वो सिंगल रॉक से, पहाड़ है उससे जो ना ये काट कर उसको बनाया गया है। The temple that followed later were structure temple temples built with bricks and mortar. तो ये कहता है कि जो ना ये जो स्ट्रक्चर है वो इसके अंदर जो ना बिल्कुल भी जो ना जो ईंटें और उनसे जो है वो बनाया गया है। स्ट्रक्चर को इसको में जो ना वो यूज़ किया गया है काफ़ी बाहर की साइड में। उसके बाद कहता है the Kailash temple consist of four parts. तो कहता है जो कैलाश टेंपल उसमें चार पार्ट्स में उसको डिवाइड किया गया है। पहला है the main shrine, यानी कि सबसे जो ना मेन जो है सेंटर पोजीशन जिसको हम बोल सकते हैं। उसके बाद है the richly covered gateway called gopuram. तो ये कहता है कि जो ना उस टेंपल के चारों तरफ जो ना वो गेटवे जो बनाया गया है, कवर किया गया है, उसको जो गोपुरम जो बोला गया है। उसके बाद है a Nandi shrine between two huge towers. तो कहता है कि उसमें जो ना नंदी श्राइन जो है वो है जो कि आपस में जो है वो टू हग्स यानी कि आपस में जुड़े हुए हैं टावर्स की तरह। उसके बाद में एन असेंबली हॉल, उसके बाद में जो सेंटर के अंदर जो है एक असेंबली हॉल है। The hill of Ellora contains a number of rock cut caves. The Elephanta caves near Mumbai contain remarkable image of a deities. The main temple style discussed here are those of Odisha, Gujarat, Rajasthan and Bundelkhand. तो बच्चों यहाँ पर कहता है कि जो एलोरा जो की गुफा है वो अंदर जो ना पहाड़ों को काट कर जो है वो अंदर से बनाई गई है। एक एलिफेंटा जो केव्स है जो कि मुंबई के पास है वो भी जो इसी तरह से बनाई गई है। और ऐसे बहुत से जो है ना टेम्पल्स स्टाइलिश बनाए गए हैं जो कि उड़ीसा, गुजरात, राजस्थान और बुंदेलखंड के अंदर जो है वो पाए जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं उड़ीसा के अंदर टेम्पल्स ऑफ उड़ीसा। उड़ीसा के अंदर जो है कौन कौन से जो वो टेम्पल जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं। The Nagara style was developed in Odisha between tenth and thirteen century. Out of many temples the following three are most noteworthy. तो कहता है कि जो नागा नागरा स्टाइल के अंदर जो ना वो उड़ीसा के अंदर जो टेंपल जो डेवलप्ड किए गए हैं, ये जो टेंथ टेंथ और थर्टीन सेंचुरी, दस और तेरह की जो शताब्दी है उसके अंदर जो ना ये टेंपल जो देखने को मिली है। सबसे पहले है लिंगाराजा टेंपल भुवनेश्वर। तो भुवनेश्वर जो ना के अंदर जो लिंगाराजा जो टेंपल है काफ़ी फेमस है। The Lingaraja temple was built by rulers of the Ganga dynasty in A D eleven hundred. तो यहाँ पर कहता है कि जो लिंगराजा का टेंपल है वो जो गंगा डायनेस्टी है उसके द्वारा जो है ये बनाया गया था। The interior of the temple is plain but outer walls are richly covered in his conical shaped spire. तो कहता है ये टेंपल जो काफ़ी प्लेन एरिया के अंदर जो बनाया गया है, इंटीरियर जो काफ़ी प्लेन है, बट आउटर वाल्स जो है वो काफ़ी रिचली कवर्ड है वहाँ पर, और एक तरह से जो कोनिकल जो शेप्ड जो स्पायर्स जो की गई है उससे जो है वो बने हुए हैं। उसके उसके बाद में मुक्तेश्वरा टेंपल भुवनेश्वर, दूसरा टेंपल जो जो कि भुवनेश्वर के अंदर है। The Mukteshwara temple was built in the tenth century by the rulers of the Ganga dynasty. It has an arched gateway destroyed with beautiful covered with beautiful scripture depicting the life of Lord Krishna. तो यहाँ पर ये बताया गया है कि जो मुक्तेश्वर जो टेंपल है वो हमारे टेंथ सेंचुरी के अंदर जो है वो गंग, गंगा डायनेस्टी के द्वारा जो बनाए गए हैं, और इसके अंदर जो जो गेटवे वो काफ़ी बहुत सभ्य तरीके से जो उनको सजाया गया है, और उसके अंदर जो ना जो लॉर्ड कृष्णा की लाइफ के बारे में जो वहाँ पर उस जो है स्ट्रक्चर के अंदर जो वो बताया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ना पिक्चर के अंदर कि ये आ, जो एलिफेंटा केव्स है इसके अंदर जो है काफ़ी अच्छे जो ना तरह से बनाए गए हैं। इधर से जो लिंगराजा टेंपल है ये आप देख सकते हैं कि काफ़ी डेवलप्ड तरीके से जो ना इसको बनाया गया, कितना शानदार जो ना यहाँ पिक्चर के अंदर जो हमें ये दिख रहा है। उसके बाद है जो हमारा सन टेंपल, ये रहा है हमारा सन टेंपल जो कि काफ़ी फेमस जो ना यहाँ पर रहा है ये टेंपल भी, तो इसके बारे में जानते हैं। The sun temples was built by king Narasimha Dev first. Narasimha Dev first ने जो इसको बनाया है ट्वेल्व थर्टी एट से लेकर ट्वेल्व थर्टी सिक्सटी फोर तक का जो उसका शासन था, तो उसमें जो है इसने ये टेंपल बनाया था। Of the eastern Ganga dynasty it is decided to sun god और सूर्य। तो यहाँ पर कहता है कि उन्होंने डिसाइड किया कि जो ना सन और या फिर जो सूर्य जो गॉड है उनका भी जो ना वो एक टेंपल होना चाहिए। The wood structure of fascinated like a ratha drawn by seven horse. तो ये कहता है कि जो ना वहाँ पर जो है सात घोड़े और उससे जो ना वो रथ जो ना वहाँ पर तरह की आकृति की जो ना वो शेप है वहाँ पर। This big wheels fixed on either side are beautifully covered. This temple is also now as the black पगोडा। तो यहाँ पर ये कहता है कि जो जो बिल्ट बनाई गई, जो बिल्डिंग के अंदर जो है ना वो रथ और जो घोड़े हैं उस तरह के जो वो काफ़ी सुंदर तरह से जो है वो वाल्स के ऊपर जो बनाए गए हैं। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से जो ना वो हम कह सकते हैं कि वो आज के टाइम जो है ना वो हम उसको देख सकते हैं और काफ़ी बिग साइज़ के जो है ना वो रथ और जो हॉर्सेज जो उन्होंने बनाए हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा temples of Gujarat and Rajasthan. तो बच्चों ये टॉपिक जो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे कि गुजरात और हमारे जो राजस्थान है उसके अंदर ये किस तरह से जो है ना वो डेवलप्ड हुए हैं और वहाँ पर कौन से पार्ट्स के अंदर जो है ना टेम्पल्स या दूसरे स्ट्रक्चर जो है वो हमें मिलते हैं। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। Thank you friends and have a nice day.